हलो दोस्तो नमस्ते स्वागत है मेरा एक और नए वीडियो में तो दोस्तो आप लोग कैसे हो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे तो दोस्तो आज मैं अपनी माय के आ गई हूँ और सुबा पहुची हूँ कि देखी दोस्तो मैं अभी अंदर जा रही हूँ घर अंदर देख लीजिए यह है कि जालों तरफ है गर है दोस्तों चानी वाले घर है दोस्तों मेरे माबाप बहुँ ज़यादा गरीब है क्योंकि दोस्तों यहां कोई वाला ही नहीं तब काम करनेगानेरा वाला ही नहीं है पापा बाहर रहते हैं यही परीवार को पोस्टने के लिए गजनेरा पैसा कमाने के लिए बाहर घया है। आपटा पंदरा दिन एक आते हैं पापा और ही घर में मेरा बचपना भी तो दोस्तों यहां की परिस्थिती बहुंच ज्यादा खळाब verloren बहुंस ज्यादा और दोस्तों यह जब मैं जहां पर खाना मनाते हैं मेरा भाई और दोस्तों अभी कोई काम करने वाला नहीं है तो मेरा भाई भरतन साप कर रहा है देखिए दोस्तों इधर काकी जाडू लगा रही है क्योंकि ये काम करने गई थी और अभी आई है और जाडू लगा रही है और इधर मेरे काकी काका लोग रहते हैं देखिए दोस्तों मेरे काका बहुत दारू पीता है और ऐसी करता है यह तो काम वाम करता ही नहीं है जवरत से ज्यादा खर्चा करता है जितना की काम नहीं करता है उससे ज्यादा यह पीता है रोज ऐसी करता है और काम नहीं करता है ज्यादा तो देखिए दोस्तों यह है और इधर है दोस्तों मेरा घर मेरा मैं के यह है दरवाजा जहां से हम लोग अंदर घुशते हैं देखिए दोस्तों यह है बाड़ी चारों तरफ से घीरा हुआ है देख लीजिए आप लोग भी और इधर बहुत ज़्यादा घास हुगा है जंगल जैसा हो गया है दोस्तों क्योंकि मेरे दादा जब जिन्दा था तो वो ऐसे घास को मतलब उखारता था और तो अब तो कोई नहीं है साब सफाई करने वाला इधर है कुआ चलो आप लोगों को मैं दिखाती हूँ कि यह है दोस्तों कुआ और कुआ का पानी भी गंदा हो गया है उतना पीने लायक नहीं है फिर भी यह लोग पीते हैं और नालवल कभी उतना सुधा नहीं है दोस्तों इधर मेरा भाई बरतन साप कर रहे देख लीजिए अधर दोस्तों मेरे बहुत मेहनात करती है एक हाथ में बच्ची को पकड़ी है किसी की पास नहीं जाती भांजी मिल मेरे को बरतन साप करना पड़ रहा है यह देखो तो चाहिए तो एक लेडिस कुछ भी कर सकती है तो प्लीज दोस्तों इसका वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करना तो रखता हूं मैं मुझे तो बोलना नहीं आता क्यामरे में मोबाइल में ब और इधर दोस्तों मेरा भाई जाडू लगा रहा है क्योंकि देखिए दोस्तों इधर पहुत पानी चुभा है पहुत पानी घे रहा है इधर उपर से देख लीजिए और इधर भी साप सफाय नहीं हुआ है क्योंकि यहां कोई है ही नहीं साप सफाय करने वाला और जेंस ल दोस्तों बहुत ज़दा घास हुगा है और इसको उखारने वाला भी नहीं है क्योंकि दोस्तों मेरा भाई काम करने जाता है आटो सेंटर में चोटा सा दुकान खोला है वहाँ पे जाके काम करता है सव पचास ऐसी कमा लेता है घर खर्चके लिए तो दोस्तों आज के वीडि को इस्टा वीडियो में दिखाऊंगी अपना घर और अच्छे से तो आज के लिए बास इतना ही और मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब के जिएगा और जो भी नहीं है है दोस्तों वो भी लाइक सब्सक्राइब के जिएगा तो दोस्तों बाइबाइब आपने भी अपना ख्यार रखिएगा